Xiaomi का प्रोडक्ट रेंज जो है वो बहुत ही ज़्यादा वाइड हो चुका है दोस्तों। आप में से बहुत लोग शायद जानते नहीं होंगे, पर Xiaomi smartphones और टीवी के अलावा और भी बहुत सारे लाइफस्टाइल रिलेटेड इलेक्ट्रॉनिक्स बनाता है। तो दोस्तों आज हम Xiaomi की तरफ से एक rechargeable LED lamp का रिव्यू करेंगे और यार वीडियो को प्लीज़ लास्ट तक ज़रूर देखना, क्योंकि लास्ट में मैं मेरा ओपिनियन दूंगा कि क्या आपको ये प्रोडक्ट लेना चाहिए कि नहीं। So with that being said, let's get started. तो दोस्तों मेरे पास इसका बॉक्स पैकेजिंग तो नहीं है क्योंकि मैं ये प्रोडक्ट बहुत ही पहले खरीद लिया था, but I can assure you that MI अपने सारे प्रोडक्ट्स के पैकेजिंग बहुत ही ज़्यादा अच्छा करता है। Now coming to the in box content, आपको यहाँ पर LED lamp देखने को मिल जाता है और इसके साथ एक वाइट कलर का micro USB to USB cable देखने को मिल जाता है। तो यार यही दो चीज़ें हमें देखने को मिलता है इसके बॉक्स में। अब अगर बात करें इस लैंप के डिज़ाइन और बिल्ड क्वालिटी के बारे में, तो दोस्तों इस लैंप के बहुत ही ज़्यादा स्टर्डी बिल्ड है और इसका ये जो सपोर्टिंग रॉड है ये पूरा मेटल का बना हुआ है एंड इसका बेस जो है वो high quality and tough plastic से बना हुआ है। इसका डिज़ाइन बहुत ही ज़्यादा एस्थेटिक और मॉडर्निश है और मेरे हिसाब से आप कभी इसके डिज़ाइन के बारे में कंप्लेन नहीं करोगे। Now coming to its top part, जो किसी भी टेबल लैंप का सबसे ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट होता है, तो इसका LED bulb holder जो है वो प्लास्टिक से बना हुआ है और एक फ्रॉस्टेड ग्लास से LED को सील किया गया है उसके अंदर, ताकि जो लाइट आएगा उसके अंदर से वो डिफ्यूज़ होके आएगा। ये जनरली आंखों के लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है और इससे आप लॉन्ग टाइम के लिए टेबल लैंप के अंडर पढ़ाई कर सकते हो या फिर कोई ऑफिशियल वर्क भी कर सकते हो। तो दोस्तों अगर आप वीडियो में यहाँ तक आ चुके हो तो प्लीज़ एक लाइक कर देना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। तो अब बढ़ते हैं इसके फीचर्स के तरफ और ये बहुत ही ज़्यादा स्ट्रेट फॉरवर्ड है। फर्स्ट ऑफ ऑल दोस्तों ये कोई स्मार्ट लैंप नहीं है। इसके बेस पे एक सिंगल बटन है जिसको एक बार क्लिक करने से लैंप ऑन हो जाता है और इसको क्लिक करके होल्ड करने पे इसके लाइट टेम्परेचर और ब्राइटनेस को चेंज किया जा सकता है। तो दोस्तों इसमें तीन सेटिंग्स है लाइट को एडजस्ट करने के लिए। फर्स्ट में आपको लोएस्ट ब्राइटनेस और वार्म लाइट देखने को मिल जाता है और सेकंड में आपको मीडियम ब्राइटनेस और थोड़ा कम वार्म लाइट देखने को मिल जाता है और फाइनली थर्ड में आपको हाईएस्ट ब्राइटनेस और कूल लाइट देखने को मिल जाता है। इसको चार्ज करना बहुत ही ज़्यादा सिंपल है और इसका बैटरी बैकअप जो है वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा है और एक सिंगल फुल चार्ज में ये आपको at least 3 to 4 hours of backup दे सकता है अपने हाईएस्ट सेटिंग्स पे और यार लोएस्ट सेटिंग्स पे तो ये ऑलमोस्ट 40 आवर्स का बैकअप दे सकता है।
तो दोस्तों फाइनली आते हैं हम वर्डिक्ट पे कि क्या आपको ये टेबल लैंप लेना चाहिए कि नहीं। तो दोस्तों मैं ये लैंप ऑलमोस्ट एक साल से यूज़ कर रहा हूँ और मुझे पर्सनली ये लैंप बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा है। इसका ब्राइटनेस भी बहुत अच्छा है और रिचार्जेबल है, इसीलिए करंट ड्रॉप आउट्स के टाइम ये आपको बहुत ही ज़्यादा काम आएगा। करंटली इसका प्राइस 1500 है और ये आपको अमेजोन और MI के खुद के साइट में मिल जाएगा। अगर आपको ख़रीदना है तो मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, आप जाके चेकआउट कर सकते हो। दोस्तों 1500 के प्राइस में इससे ज़्यादा बेटर टेबल लैंप आपको कहीं भी देखने को नहीं मिलेगा। नाइट टाइम में आपको अगर पढ़ाई करना हो या फिर ऑफिशियल वर्क करना हो तो ये आपको बहुत ही ज़्यादा हेल्प करेगा। तो फाइनली दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट दिखाना और इस वीडियो को एक लाइक और शेयर ज़रूर करना और दोस्तों कमेंट्स पे भी मेंशन करना अगर आप ये लैंप खरीदना चाहते हो कि नहीं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक stay creative and stay curious.